idioms and phrases में आज हम आपको बता रहे हैं be in the black, हमने आपको पहले बताया था be in the red, ये ठीक उसका कुल्टा है, be in the black, यहाँ पे चार options दिये हुए हैं, पहला है person among the black people, यानि काले लोगों में कोई एक आदमी, बी, to be in debt, यानि कर्ज में डूबा हुआ, सी है, to be in profit, not in debt, यानि लाब में होना, कर्ज में नहीं, और डी है, to put black color on someone, यानि केसी पर काला रंग डालना, तो अब इसमें से कौन सा option सही हो सकता है, हम देखते हैं दो sentences, रमेश was pleased to announce that his company is going to be in black, ठीक है, दूसरा sentence है, सुधा वस turned into black, she is no more in the red, हिंदी में क्या बोलेंगे, हिंदी में बोलेंगे, रमेश ने, खुश होकर घोशना की, कि company अब लाब की और बढ़ रही है, खुश होकर घोशना की, इसका मतलब अच्छी बात होगी, तो इसका अर्थ होता है, कर्ज में नहीं, या कर्ज खतम करके लाब में आना, ठीक है, दूसरे sentence की हिंदी हम बताते हैं, सुधा अब black में आ गई है, यानि लाब में आ गई है, और अब वो कर्ज में नहीं रही, समझ में आ गया, ठीक है, अब अगर आप हमको facebook पे देख रहे हैं, तो हमें like कीजिए, और अगर youtube पे देख रहे हैं, तो subscribe कीजिए और follow की ये